वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आंखों के अंदर कौन से इन्फेक्शन होते हैं और उन्हें कैसे ठीक किया जाता है, इसके बारे में तो हमने पिछले वीडियो में जान लिया था, लेकिन आंखों के आसपास पलकों के बाहर होने वाली एक बीमारी के बारे में आज के इस वीडियो में जानेंगे, जिसे स्टाई कहते हैं और हिंदी में इसे गुहेरी नाम से जाना जाता है। यह आंखों की पलकों eyelid पर होने वाला एक इन्फेक्शन है। यह स्थिति पलकों के बालों की जड़ों की में जो उपस्थित ऑयल ग्लैंड है उनके कारण होती है, और जब ऑयल ग्लैंड में रुकावट आ जाती है तो eyelid पर एक छोटा सा उभार आ जाता है, सिस्ट हो जाता है, जिसमें दर्द होने लगता है, खिंचाव होता है, रेडनेस हो जाती है और कई बार इसमें पस भी पड़ जाती है। यह ऊपर या नीचे किसी भी eyelid पर हो सकता है। गुहेरी को हम हार्डियोलम नाम से भी जानते हैं और यह दो प्रकार की होती है, पहली एक्सटर्नल हार्डियोलम तथा दूसरी इंटरनल हार्डियोलम। इसके नाम से ही पता चल रहा है कि जो एक्सटर्नल हार्डियोलम है ये पलकों के बाहर होती है और जो इंटरनल है पलकों के अंदर होती है। ज़्यादातर जो इन्फेक्शन हम देखते हैं वह एक्सटर्नल हार्डियोलम ही होता है। अगर इस बीमारी के लक्षणों के बारे में जानें, कौन-कौन से लक्षण दिखाई देते हैं, तो इसमें आंखों की पलकों पर एक ब्लिस्टर हो जाएगा, उसमें दर्द होगा, आंखों में पानी गिरता रहता है, आंखों से डिस्चार्ज हो सकता है, पपड़ी उतर सकती है, लाइट से सेंसिटिविटी हो सकती है, आंखों में कुछ गिर गया हो ऐसा महसूस हो सकता है, धुंधला दिखाई देना, खिंचाव होना और कई बार इसकी वजह से व्यक्ति को बुखार तक आ जाता है। तो इस तरह के अलग-अलग लक्षण इस स्टे बीमारी में देखे जाते हैं। इसके होने के कुछ मुख्य कारण भी है, उनको हम यहाँ पे जान लेते हैं, जैसे कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन होना, किसी संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आ जाना, विटामिन ए या विटामिन डी की कमी हो जाना, व्यक्ति में कॉन्स्टिपेशन रहना, इस तरह के अलग-अलग कारण हैं। अब जब व्यक्ति को यह बीमारी हो जाती है, वह डॉक्टर के पास जाता है, तो डॉक्टर के द्वारा उन्हें क्या treatment दिया जाता है उसको हम यहाँ पे जान रहे हैं। इस समय डॉक्टर के द्वारा मरीज को एंटीबायोटिक आई ड्रॉप्स दी जाती है, जिसमें ciprofloxacin eye drop, norfloxacin eye drop, ofloxacin eye drop, इनमें से कोई भी एक हो सकती है। साथ ही मरीज को आई ऑइंटमेंट भी लगाने के लिए दिया जाता है। इस आई ड्रॉप तथा आई ऑइंटमेंट को दिन में तीन बार लगाने की डॉक्टर द्वारा सलाह दी जाती है। साथ में कुछ टेबलेट और कैप्सूल भी दिए जाते हैं, जिसमें एंटीबायोटिक के रूप में अमोक्सिसिलिन कैप्सूल दिया जाता है, जिसे दिन में दो बार लेना होता है, और मल्टीविटामिन टेबलेट जिसे दिन में एक बार लेना होता है। और किसी व्यक्ति को ज़्यादा दर्द है तो दर्द को कम करने के लिए दर्द निवारक टेबलेट जैसे कि जीरोडोल पी, कॉम्बिफ्लाम, सुमो टेबलेट कोई भी एक दी जा सकती है। इस टेबलेट को खाने के बाद दिन में दो बार लेने की सलाह दी जाती है और इस treatment के साथ डॉक्टर के द्वारा दिन में दो से तीन बार इस आंख को हल्के गर्म पानी से साफ करने की सलाह दी जाती है। और अगर ज़्यादा पस पड़ गई हो तो उस पस को बाहर निकालने के लिए उसे दबाया जाता है, जिससे कि इन्फेक्शन जल्दी ठीक हो जाए।
और अगर किसी व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा इन्फेक्शन हुआ हो, वह काफ़ी समय के बाद में डॉक्टर के पास आए जिससे कि टेबलेट से ज़्यादा फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो उस समय उसे इंजेक्टेबल्स दिए जाते हैं, जिसमें ज़्यादातर प्रयोग लिए जाने वाला इंजेक्टेबल सेफ्ट्रिक्सोन इंजेक्शन है। यह पूरा जो treatment है पाँच से दस दिन तक दिया जाता है और आवश्यकता पड़ने पर इसे कम या ज़्यादा भी डॉक्टर द्वारा दिया जा सकता है। तो यह पूरी जानकारी थी Stye बीमारी के बारे में, जिसे हम गुहेरी कहते हैं। यह एक बीमारी जिसमें आंखों के पलकों पर एक उभार आ जाता है, एक ब्लिस्टर हो जाता है। उम्मीद करता हूँ इस बीमारी की पूरी जानकारी आपको मिली होगी। इसके लक्षण, कारणों को जानने के साथ आपने इसका इलाज भी जाना होगा। यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताएं और नए किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं वो भी मुझे बताएं, जिससे कि आपके पसंद के वीडियो मैं आपके लिए लेके आ सकूं। आप थे अपने दोस्त Mohit dadhich के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.